होते हैं मेरे भाई, होते हैं ऐसे लोग भी होते हैं जो लोग सुबह में उठकर रात में सोने से पहले, खाना खाने से पहले, एग्ज़ाम देने से पहले, एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद, किसी कार्यक्रम में जाने से पहले, किसी कार्यक्रम से आने के बाद, खुद के टॉयलेट में, पब्लिक टॉयलेट में, जहां मर्जी वहां वीर्यनाश करने लगते हैं। और ऐसे लोगों को होश ही नहीं रहता कि ये लोग कर क्या रहे हैं। पुराने ज़माने के ऋषि मुनियों को देखो, उन लोगों ने कुछ सोच कर ही वीर्यनाश को इतना हानिकारक बताया है और brahmacharya के महत्व को समझाया है। हाँ, यहीं पर अगर कोई विदेशी डॉक्टर आकर इन्हें कह दे ना कि योग करना ज़रूरी है, brahmacharya करना ज़रूरी है, तो ये फटाक से मान लेंगे। लेकिन इनके ही देश के जो महान ऋषि मुनि हुआ करते थे ना, ये उनकी बात नहीं सुनेंगे। इनको अब एक ही चीज़ बचा सकती है, खुद का एक्सपीरियंस। brahmacharya को अगर सही मायने में समझना है ना और इसको अप्लाई करना है अपनी ज़िंदगी में, तो इसके लिए मेंटल स्ट्रेंथ और will power चाहिए। और कुछ गिने चुने लोग ही होंगे जिसको सही से डेवलप कर पाएंगे। और बाकी लोगों के बारे में अगर बात करें, जिन लोगों के अंदर will power की कमी है, जो लोग दिमागी तौर पर मजबूत नहीं है, ध्यान से सुनो मेरे भाई, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। और ज़िंदगी में कभी भी खुद को इस चीज़ के लिए दोष मत देना। गलती होगी मेरे भाई, चार दिन brahmacharya का पालन कर रहे हो ना, तो वो लाख गुना बेटर है brahmacharya ना पालन करने से। ऐसे में बस एक चीज़ के बारे में सोचो कि मैं ऐसा क्या करूं कि मैं चार दिन को ना सोलह दिन में बदलूं, फिर बत्तीस दिन में, फिर सौ दिनों में। और मेरे भाई निराश मत होना। शुभम भाई ने अगर बोला है चार दिन को सोलह दिन में बदलने, तो इसका मतलब ये नहीं कि भाई तुम पहले बार में ही जाके छलांग मार दोगे सोलह दिन में, ऐसा नहीं होता। परेशान मत होना मेरे भाई, परेशान हो गए तो ज़्यादा तकलीफें झेलनी पड़ेगी। हिम्मत चाहिए ना उठने के लिए, तो भाई वो हिम्मत कैसे आएगी अगर तुम निराश होकर बैठ जाओगे तो भाई आगे कैसे बढ़ोगे। और जो लोग विज्ञान पर यकीन करते हैं मेरे भाई, तो आपके लिए भी मेरे पास एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है। अगर कोई इंसान सात दिन के लिए वीर्यनाश करना बंद कर देता है तो उस इंसान का ना टेस्टोस्टेरोन बढ़ जाता है। अपने अंदर के पैशन को पहचानो दोस्त, आपको क्या पसंद है। अगर यही चीज़ आप मुझसे पूछते हो तो भाई मुझे लोगों की हेल्प करना पसंद है। खुद को पहचानो मेरे भाई कि आप बनना क्या चाहते हो। और एक मज़े की बात बताऊं, brahmacharya पालन करते हुए आपको सिर्फ एक इंसान रोक सकता है, पूरे दुनिया में सिर्फ एक इंसान। और पता है वो कौन है? वो आप हो। खुद पे ध्यान दो, दुनिया तुम पर ध्यान देगी।